अपने फ्रेंड्स के साथ में चलिए यह हमारा lecture 1 है और आज हम यहाँ पर discuss करेंगे previous year के question paper एक बार हम पहले देख लेते हैं कि किस type के questions आप लोगों के exam में आते हैं फिर उसी तरीके के त्यारी हम आपके साथ में मिलकर करेंगे ठीक है तो यहाँ पर हम strategy भी उसी के according बनाएंगे पहले हम यहाँ पर previous year के question जैसे कि आप लोगों पता होगा जो previous year आप लोगों ने अगर देखा है यह paper दिया है तो आप लोगों को जानकारी होगी कि English का जो section है वो पूरा grammar based राता है और 20 questions आप लोगों के यहाँ पर पूछे जाते हैं तो चलिए देर नहीं करते हुए पहला question आप लोगों की screen पर which of the following word is correctly spelled आप लोगो correct spelling बतानी है correct spelling क्या है communication की पूछ रहा है तो communication की spelling आप लोगो देख सकते हैं तो यहाँ पर A correct है communication की right spelling है वो यही होती है next पूछ रहा है business की correct spelling तो business की correct spelling होती है B जिसमें single S यहाँ पर आता है और double S आएगा ठीक है next question यहाँ पर in the following question choose the word which has similar meaning to the word in capital जो capital में आपको word दिया गया है उस word के यानि कि इस word के same meaning आप से पूछा है यानि कि synonym पूछा है आप से तो infringe infringe का synonym यहाँ पर पूछा है कि क्या होगा infringe का मतलब क्या होता है infringe का मतलब होता है उलंगन करना ठीक है उलंगन के लिए यह use किया जाता है किसी चीज का उलंगन करते हैं तो उसके लिए infringe word का use होता है अब यहाँ पर discuss, transpire, violet यह none of the above उसमें आपको पैचानना है कि infringe का same meaning क्या होगा तो इसका same meaning होता है violet ठीक है क्या होता है violet, discuss का मतलब होता है चर्चा करना आप लोग को पता होगा discussion और transpire का मतलब होता है कि evaporate हो जाना हवा में उड़ जाना या भाब बन के उड़ जाना ठीक है evaporate हो जाना next यहाँ पर word है contiguous, contiguous का मतलब होता है लगातार इसको हम ऐसे भी ले सकते हैं लगातार या पर जो मिला हुआ है ठीक है अगर आपके size मतलब घर होते हैं जैसे घर की दिवारे होती है वो मिली हुई होती है और लगातार भी होती है तो उसको हम contiguous walls बोल देते हैं ठीक है तो यहाँ पर contiguous का मतलब हो गया क्या मिला हुआ ठीक है मिला हुआ इसका similar meaning होगा या इसका synonym word होगा वो क्या है touching touching का मतलब भी क्या है जुडा हुआ या मिला हुआ अगर आप किसी को touch करोगे तो उससे क्या होगा आपका sparsh होगा और वो क्या है मिला हुआ उसी तरह के से यहां पर incorrigible का अगर मतलब मैं बताऊं तो इसको होता है जिसे किसी चीज में सुधार नहीं कर सकते ठीक है, incorrigible उसके लिए यूज किया जाता है next यहां पर आते हैं closed, तो closed का मतलब आप लोग को पता होता है तो इसका क्या होगा आप लोग के लिए? closed का मतलब आप लोग को पता है आपर clear होगा, shut होगा, finished होगा या इन में से कोई नहीं होगा आप लोग देख रहे हैं कि इसी तरह के questions आप लोगों से पूछे जाते हैं ठीक है? तो closed का मतलब क्या होगा? shut होगा, या तो shut the door बोलते हैं या close the door बोलते हैं तो same ही meaning होता है इनका, ठीक है यहाँ पर आप से synonym पूछे गए हैं next आता है यहाँ पर passage, अब passage को पढ़ना है या नहीं पढ़ना है वो इसके questions पर depend करता है लेकिन हम यहाँ पर पहले एक नजर पैसेज पर मार लेते हैं, ठीक है जल्दी से rapidly आप इसको बिल्कुल जल्दी से इसको पढ़िये, ठीक है there was a narrow rope bridge across a deep river, the bridge was so narrow that only one person could cross it at a time it also shook a great deal because it was made from ropes, the bridge was high above the river one day a goat was crossing the rope bridge, from the other side another goat decided to cross the bridge at the same time the goat met in the middle of the bridge, the two goats tried to walk past each other but the bridge was too narrow both the goats could not cross at the same time, they tried to push and squeeze their way past each other but the bridge began to shake and swing in the dangerous way a wrong step or a hard push could easily make them fall into the river the two goats realized the danger they were in, they stopped pushing each other then one goat knelt down while the other climbed over its back the goats thus were able to get past each other and they both reached at other end safely this passage of passage, if you have a little meaning of a little bridge, if you know what a little bridge is there is a small bridge, which is a bridge that is made from the bridge which is made by the bridge, it is very narrow, it is very narrow, it is very narrow, it is very narrow the goat that you want to cross from the river on it, you are able to across the bridge through all the other, the other goatorder, the other goat calls both through the way Ones Rider is cross the hippie at the same time once before they both go out and die again and step in theiąx ache also cross the bridge ब्रिज है वहां से निकलना उनके लिए पॉसिबल नहीं है दोनों का एक साथ एक ही टाइम पर तो जो ब्रिज है वो हिलना शुरू होता है और उनको पता चलता है कि अगर हम ज्यादा हेलेंगे तो हम पानी में गिर सकते हैं इसलिए वो क्या पर जाते हैं तो question क्या है what happened when the goat begin pushing each other क्या होता है जब गोट एक दूसरे को क्या करने लगते हैं पुश करने लगते हैं तो क्या होता है वहां पर the bridge begin to shake जो है वो हिलना शुरू हो जाता है जब वो एक दूसरे को पुश करते हैं ठीक है what lay below the narrow bridge किसके उपर था वो narrow bridge आप लोग को पता होगा किसके उपर था deep river के उपर था ठीक है next question है why did the goat stop pushing each other क्यों एक दूसरे को पुश करना बंद कर दिया था उन बक्रियों ने they knew there was a danger ये वो जान गई थी कि वहां पर मतब खत्रा है अगर हम हिलेंगे जादा या पुश करेंगे दूसरे को तो वहां पर हम पानी में गिर सकते हैं नदी में गिर सकते हैं या फिर they were tired वो थक गई थी या फिर they like each other वो एक दूसरे को पसंद करने लगी थी या फिर one got was hurt एक जो ये goat है ठीक है goat was hurt एक बकरी hurt हो गई थी तो क्या था इसका answer they knew there was a danger उन्होंने क्यों बंद कर दिया क्योंकि उन्हें पता चला था कि यहां अगर हम एक दूसरे को पुश करेंगे तो हम danger में पस जाएंगे या फिर हम पानी में गिर जाएंगे ठीक है next question the word squeeze means squeeze का मतलब क्या होता है एक जो दो ends होते हैं उनको एक तरफ प्रेस करना या उसको दबाना ठीक है तो क्या होगा इसका answer to press against each other squeeze का मतलब क्या होगा to press against each other इसी के साथ next question the bridge was made of किस से बना हुआ था वो bridge rope का बना हुआ था रसीयों का बना हुआ था next question next question यहां पर है the following sentences are divided into four parts one part in each sentence is wrong you have to find it यहां पर आपको error find करनी है कि किस part में आपको error दिया गया है पहले यहां पर 11th question है this is an great idea आप लोग को दिख रहा होगा कि इस sentence में an great का जो यह part है part number 3 तो आप लोग को पता है कि great के साथ में क्या use होता है a का use होता है क्योंकि यह कोई vowel नहीं है या vowel का sound नहीं निकल रहा है तो यहां पर an article का use नहीं होगा किसका use होगा a का use होगा तो यहां पर option 3 correct होगा next question number 12 है I have saw the circus तो यहां पर क्या होगा subject के साथ में has have के साथ में क्या लगता है third form लगती है तो यह क्या है यह second form है saw का क्या हो जाएगा scene हो जाएगा क्या हो जाएगा saw का scene हो जाएगा तो option number 2 हमारा correct होगा next question है Raja love his mother आप लोग को यहाँ पर दिख रहा है कि राजा क्या है यह singular है क्या है यह singular है और जब भी singular के साथ हम किसी verb का use करते हैं तो वह कैसे होती है S या E S के साथ जुड़ी होती है तो यहाँ पर क्या होगा loves राजा loves his mother तो इसमें भी option number 2 ही क्या होगा आपका correct answer होगा the glass क्या आएगा in with into या पर to इसमें क्या आएगा कहाँ पर milk डाल रही है वो glass में डाल रही है तो किसी चीज को डालने के लिए जब किसी चीज के अंदर कोई चीज जाती है तो उसके लिए क्या use होता है into use होता है क्या use होता है into ठीक है next question I met her the junction कहाँ पर मिला वो junction पर मिला तो on by at below इन में से क्या आएगा तो क्या आएगा यहाँ पर at आएगा at the junction क्योंकि उसने एक location दी हुई है कि मैं उसको एक junction पर मिला next question है I tasted ice cream today तो यहाँ पर क्या आएगा आई के साथ में क्या आएगा n आएगा क्या आएगा n next question question number 17 complete the following sentences by selecting the best alternative इस sentence को complete करना है इन alternatives में से choose करना है आपको I thought I should my experience share with you experience you with share my share my experience with you यहाँ पर share your experience with me तो यहाँ पर क्या आएगा share my experience with you correct sentence का जो formation है वो किस तरीके से बनेगा I thought I should share my experience with you next question इसको भी आपको complete करना है I am planning a holiday for 10 in Shimla days in days for 10 Shimla या फिर in Shimla for 10 days या in Shimla for days 10 तो यहाँ पर आप correct sentence क्या होगा यह I am planning a holiday in Shimla for 10 days correct sentence का formation आप लोग का यही होगा next question given below are four sentences marked as 1234 find the correct order of the sentences to make a paragraph यहाँ पर आपको इचार sentence दिये गए है इनको आपको एक paragraph में arrange करना है और आपको बताना है कि कौन सा sentence आपके paragraph के according first, second, third, fourth rank पर आएगा ठीक है sentence पढ़ लेते हैं sentence क्या क्या है हमारे पास if he is hurt, he carries his house with him tortoise is a strange animal यह इस है he draws his head into his house तो यहाँ पर आप किससे शुरू करेंगे इसको यहाँ पर दिख रहा है किसके बारे में बात हो रही है paragraph में tortoise के बारे में बात हो रही है तो इस sentence को हम पहले लिए आते हैं tortoise is a strange animal तो यह हमारा पहला sentence हो गया he carries his house with him वो अपना house अपने साथ carry करता है ठीक है इसलिए क्या है strange है तो पहले आ गया third sentence उसके बाद second उसके बाद में if he is hurt अगर वो hurt होता है तो he draws his head into his house तो पहले क्या यहाँ पर क्या आएगा पहले first sentence और पर fourth यह आपका correct sentence बनेगा पराग्राफ क्या बनेगा tortoise is a strange animal he carries his house with him tortoise एक strange animal है और वो अपना घर अपने साथ में carry करता है अगर उसको कोई चोट लगती है या कुछ उसको मुसीबत दिखाई देती है तो वो अपना जो सर है वो अपने घर में गुसा लेता है या अंदर कर लेता है ठीके तो यह क्या हो गया आपका correct sentence का formation हो गया है three two one four यानि कि क्या और सा option है आपका option number c आपका correct इस session का last question है question number twenty इसमें भी आपको यह order arrange करना है इस paragraph arrange करना है आपको it entertains us and gives us pleasure without it life is incomplete music is an art या फिर इस पार्ट आफ एवरी दे इस लाइप तो यहां पर आपको पता चल रहा है कि subject ढूनना है हमें सबसे पहले किसके बारे में बात की जा रही है तो किसके बारे में बात की जा रही है music के बारे में बात की जा रही है subject हमको कहा मिल रहा है इस sentence में मिल रहा है third sentence में तो बिना कुछ देखे बारे 3rd sentence को 1st position पर रख लीजिए, उसके बाद यहां पर क्या है, music is an art, without it, life is incomplete, इसके बारे में बात हो रही है, कि इसके बिना क्या है, life incomplete है, तो 2nd आये, या फिर रुकिये, इसके बाद में 2nd भी आ सकता है, लेकिन हमारे साथ में क्या होगा, यहां पर 3rd आएगा, उसके बाद में 4th sentence आएगा, क्या है, music एक आर्ट है, और यह क्या करती है, it entertains us and gives us pleasure, यह हमें entertain करती है और pleasure देती है, तो 1st, इसके बाद 1st sentence को लगा लेजे, again उसके बाद में, without it, life is incomplete, इसके बिना, life क्या है, incomplete है, तो 2nd इसके बाद आएगा, और फिर बचा हमारा 4th sentence, तो यह हमारा sentence का formation ह क्या है, यह सब आपको समझाया जाएगा, सारी trick आपको समझाया जाएगी, किस तरीके से question को solve करते हैं, यहाँ पर तो सिर्फ हमने एक general idea लिया है, कि किस तरीके के questions आपके exam में आते हैं, लेकिन अगर आप इसको deeply पढ़ना चाते हैं, तो हमारा batch join कर सकते हैं, DSSB का PRT batch, free ह एक दम आप लोग को कोई भी payment इसके लिए नहीं करना है, अगर आप लोग को अच्छा लगता है, तो हमारी payment सिर्फ इतनी ही होगी, कि आप इसको like करें, share करें, channel को subscribe करें, और bell icon को press जरूर करें, ताकि आपको timely updates मिलती रहें, तो यहाँ पर हमारा जो session है, आज का जो paper है, वो खत्म होता है, हम मिलेंगे next paper के साथ, next lecture में, और आप लोग का इंतजार रहेगा कि कब आप लोग हमारे साथ में जुड़ते हैं, thank you so much everyone,